हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है एक्सरसाइज 14.3 से क्वेश्चन नंबर टू करने वाले हैं। Divide the given polynomial by the given monomial. भाई हमें इस polynomial को डिवाइड करना किससे? मोनोमियल से। ठीक है, polynomial होता जो एक से ज़्यादा डिजिट, वो एक से ज़्यादा टर्म्स होते हैं और नो मोनोमियल मतलब सिंगल टर्म्स। अब मुझे इसको डिवाइड करना है इससे, इसका मतलब क्या होगा, five x square minus six x को डिवाइड करना मुझे किससे, थ्री एक्स से। अब देखेंगे भाई इन दोनों में क्या कॉमन है। फाइव की टेबल और सिक्स की टेबल सेम नंबर से डिवाइड नहीं होते भाई किसी, लेकिन यहाँ पे एक्स है हमारा, यहाँ पे एक्स है, तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ एक्स बाहर ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ एक ही एक्स है तो एक हम बाहर लिया, तो यहाँ क्या बचा, फाइव एक्स बचा, क्योंकि एक्स स्क्वायर है, एक बाहर आ गया, और यहाँ बचा हमारा केवल सिक्स, और नीचे देखो थ्री एक्स। अब इसमें हम चाहे तो इसको थ्री इंटू एक्स लिख सकते हैं, तो ये एक्स से क्या लिखा है, एक्स कट जाएगा, तो हमारा आंसर जो आएगा five x minus six upon three हमारा आंसर हो जाएगा। ओके, ऐसे हमारा देखो थ्री वाई की power eight minus four y की पावर सिक्स प्लस फाइव की फाइव वाई की पावर फोर डिवाइडेड बाय वाई की पावर फोर, तो भाई क्या होगा, थ्री वाई की पावर कितनी, एट माइनस फोर वाई की power six plus five y की पावर फोर, और डिवाइड करना इसको किससे, वाई की पावर फोर। अब मुझे वाई पे ध्यान देना भाई, यहाँ भी वाई है, यहाँ भी वाई है, यहाँ भी वाई है। देखो अब देखो यहाँ कितना है, फोर है, यहाँ सिक्स है, तो वाई की पावर फोर हम बाहर ले सकते हैं भाई सीधे सीधे। अब यहाँ एट थी, वो फोर हमने बाहर ले ली, तो क्या बच गई, फोर अंदर बच गई। ओके, माइनस भाई सिक्स थी, फोर तो बाहर ले ली, तो कितनी बचेगी, टू बचेगी अंदर, क्योंकि फोर और टू कितने हो जाएगी, एट। देखो मल्टीप्लाई में अगर हमारा बेस सेम है, जैसे y इंटू ये y, y की पावर फोर है, अगर बेस हमारा सेम होता है एक्सपोनेंट में होता मतलब पावर में होता, तो प्लस पावर क्या हो जाए, प्लस होते, y की पावर फोर और टू सिक्स हो जाएगी। ओके, ऐसे प्लस फाइव, यहाँ y की पावर फोर बाहर आ रही है तो यहाँ केवल फाइव बचेगा, और नीचे हमारा कितने y की पावर फोर, तो ये तो पूरा कट गया। आंसर क्या हो गया, थ्री वाई की power four minus four y की पावर टू और प्लस फाइव हमारा आंसर हो जाएगा। ऐसे अब यहाँ देखो, यहाँ एट बाहर है, देखो x की पावर थ्री, वाई की पावर टू, जेड की पावर टू, एक्स की पावर टू, वाई की पावर थ्री, जेड की पावर टू प्लस एक्स की पावर टू, वाई की पावर टू, जेड की पावर थ्री, और इसको जो डिवाइड करना हमने किससे करना, four x square y square और जेड का स्क्वायर से। सबसे पहले हम देखेंगे कि हमारे पास यहाँ एक्स है, यहाँ पे एक्स है और यहाँ पे एक्स है, यहाँ एक्स स्क्वायर है, यहाँ भी एक्स स्क्वायर, यहाँ एक्स की पावर थ्री है, तो क्या हम बाहर ले सकते हैं, एक तो हम लेंगे एट तो है ही बाहर, पहले हम क्या ले लेंगे मल्टीप्लाई करके एक्स स्क्वायर लेंगे क्योंकि यहाँ भी स्क्वायर है, यहाँ भी स्क्वायर है। ओके, दूसरा हम क्या ले सकते हैं, यहाँ भी वाई है, यहाँ भी वाई है, यहाँ भी वाई है, यहाँ वाई पावर टू, यहाँ भी थ्री, यहाँ टू, तो वाई की पावर टू भी हम बाहर ले सकते हैं। ओके, यहाँ पे ले रहा मैं eight into x square into y square, और जेड यहाँ, जेड यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी, तो जेड भी क्या आ जाएगा, स्क्वायर में बाहर आ जाएगा। अब हमारे पास देखो एक्स यहाँ क्यूब था भाई, स्क्वायर तो बाहर ले लिया, तो क्या बचा, एक्स बचा। वाई स्क्वायर था, स्क्वायर तो बाहर ले लिया, कुछ बचे नहीं। जेड स्क्वायर तो बाहर ले लिया, तो यहाँ तो कुछ नहीं बचा। एक्स स्क्वायर बाहर ले लिया, जेड स्क्वायर बाहर ले लिया, वाई क्यूब था, एक वाई स्क्वायर तो बाहर ले लिया, यहाँ क्या बचा, वाई बचा। ओके, एक्स स्क्वायर बाहर ले लिया, वाई स्क्वायर बाहर ले लिया, जेड क्यूब है, स्क्वायर तो बाहर लिया तो एक बचा हमारे पास, और divided by four x square y square z square. देखो इससे तो ये कर जा रहा, और फोर टू जा एट टू, तो क्या बच रहा, two x plus y plus z. देखो फोर टू जा एट हो जाएगा, और ये पूरा सेम है, यहाँ देखो ये भी मल्टीप्लाई में सेम हो जाएगा, ये भी सेम है। ओके, अब देखो यहाँ देखो x cube plus two x square plus three x upon में कितना है, टू एक्स, इससे डिवाइड करना। अब देखो भाई यहाँ एक्स स्क्वायर, यहाँ भी एक्स स्क्वायर, यहाँ भी एक्स स्क्वायर, तो सीधे एक एक्स तो बाहर ले लो भाई सीधे। यहाँ क्या बचेगा, एक्स स्क्वायर बचेगा, यहाँ टू एक्स बचेगा और यहाँ तो थ्री बचेगा, अपॉन में कितना, टू इंटू एक्स लिख सकते हैं हम इसको, एक्स से एक्स कट जाएगा, क्या बचा, x square plus two x plus three upon में टू, ये हमारा आंसर हो गया। ओके।